हेलो फ्रेंस वेलकुम चैनल और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आपको राजदानी एक्सप्रेस में क्या सम मिलता है खाने को तो चलिए फ्रेंस वन बाई वन स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंस सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूं लंज से क्योंकि मेरी ट्रेन बिलासपूर से न्यू डेली थी यह स्टार्ट हुई थी टू पीम पे फ्रेंस आप देख सकते हैं यह सब मिला है तो अपसे पहले जैसे मैं आपको दिखाया था दही मिलता है उसके लाबाब पिकल्स मिलता है और बाकी आपको टीशू पे पर मिल जाता है तो friends, चले one by one, आप unpack करते हैं और देखते हैं क्या सब इसमें मिला हुआ है तो friends, आपको wedge और non wedge दोनों मिलता हैं, मैंने wedge order किया था, आप देख सकते हैं, आपको यहा पर jeera rice मिला हुआ है और जैसे मैंने का मैंने wedge order किया था तो यह है पनीर आप देख सकते हैं यहाप पी भी डिनोटेड है और चले फ्रेंज जल्दी से इसको open करते हैं आप देख सकते हैं यहाप आपको पनीर की gravy मिल जाती है इसके अलाबा यहाप देख सकते हैं आप D लिखा हुआ है तो इसमें को मिली होगी दाल तो फ्रेंज आगर आप चाहे तो non wedge भी order कर सकते हैं उसमें आपको chicken gravy मिल जाते हैं तो यह रही दाल इसके अलाबा बात कर लें तो आपको पराठा मिला हुआ है और एक spoon मिल जाता है ओवरल quality की बात कर लों तो quality ठीक है और taste में देख लें तो पनीर और ज tea kit मिल जाता है तो friends tea kit में आपको चाहे बनाने के लिए सब कुछ included है पस गरम पानी जो है staff provide कर देंगे उसके आप चाहे बना सकते हैं इसके लाबा बात कर लें तो snacks में आपको समोसा भी मिल जाता है मैं आपको वह भी दिखा देता हूँ तो friends यह रहा समोसा इसके लाबा snacks म मैं आपको यहाँ एक हल्दी राम का एक snacks मिला हुआ है और इसके लाबा एक और snacks है मैं आपको वह भी दिखा देता हूँ तो friends आप देख सकते हैं एक यह रहा snacks आप हम लोग बात करने वाले हैं डिनर की तो इसमें भी आपको वैसे ही दो option रहेगा wedge और non wedge का तो friends इस पर मैं देखा देता हूँ तो आप देख सकता है कुछ ऐसा है गुलाब जामुन याप इमिल जाएगा इसके लाबा बात करने तो आपको यहाँ पे दाल मिली हुई है चलिए दाल को भी चेक कर लेता है कि कैसी है दाल जैसे मैंने का था लञंच में कि दाल जो थी थोड़ी पतली तो इस बार देख लेते हैं कैसे दाल, तो फ्रेंज आप देख सकते हैं, दाल वैसी पतली है, पिछले बार मैंने लंच में अक्चली वेज मंगाया था, तो उसमें आपको पनीर ग्रेवी मिला हुआ था, अभी नोन वेज मंगाया है, तो इसमें आपको चिकन ग्रेवी मिल ज बाकि बटर मिल जाएगा, फिर से आप देख सकते हैं, आपको टीकिट मिला हुआ है, गरम पानी जो है, स्टाफ आपको प्रोवाइट कर देंगे, इसके लाव आपको ब्राउन ब्रेड मिला हुआ है, और यहाँ पे जैसे नॉन वेज और वेज दो अप्शन है, तो अगर करेंगे, तो कुछ ऐसा कटलेट आपको मिलेगा, फ्रेंज यह था ओवराल राजधानी एक्सप्रेस का खाना, तो मैं अक्चुली थ्री टायर में ट्रेवल कर रहा था, और जैसे मैंने का था, यह ट्रेन स्टार्ट हुई थी, लंच टाइम से, बिलासपुर से, तो आपको लंच मिला, उसके बाद स्नाक्स मिला, डिनर मिला और ब्रेकफरस्ट मिला, तो आपको चार बार खाना इसमें मिला है, ओवराल क्वालिटी की बात करनें तो क्वालिटी सही था, और कुछ एरिया जैसे मैंने बात की थी, दाल और पराठा वो और बेटर हो सकता था, तो फ् करेगा चैनल को सबस्क्राइब करेगा, बाई!